दोस्तों, आप यहाँ पर जो ये देख रहे हैं ये DD Free Dish है। आप यहाँ पर देखिए टीवी पर no signal दिखा रहा है, यानी कि यहाँ पर चैनल नहीं आ रहा है, no signal आ रहा है। तो चलिए मैं इसका चैनल बदल कर आपको दिखाता हूँ दूसरे चैनल पर ये आता है या नहीं। तो देखिए मैं यहाँ पर चैनल बदल दिया, अब देखते हैं। देखिए यहाँ भी no signal आ रहा है। अब मैं और भी चैनल बदलता हूँ और देखता हूँ क्या होता है। तो देखिए मैं यहाँ पर चैनल बदल कर देखता हूँ, यहाँ पर देखिए यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि no signal ही आ रहा है। तो इस तरह से सभी चैनल में no signal ही आ रहा है। मैं क्या करता हूँ, इसे एक नंबर पर कर दिया। देखिए एक नंबर चैनल पर भी यहाँ पर आप देख सकते हैं no signal ही आपको दिखाएगा। देखिए no signal ही आ रहा है, यानी कि सभी चैनल पर no signal आ रहा है। तो इस तरह से सभी चैनल पर जब no signal आएगा तो आपको सबसे पहले ऑटो स्कैन करके देख लेना है। अगर आप ऑटो स्कैन करते हैं और आपका सभी चैनल आ जाता है तब तो ठीक है। अगर ऑटो स्कैन करने के बाद भी कोई चैनल नहीं आता है, no signal ही बना हुआ रहता है, तब आपको क्या करना है वो मैं आपको बताता हूँ। आपको इस बात का ख्याल रखना है कि अगर आपके टीवी पर no signal आ रहा है तो आपको कभी भी जो antenna होता है, जैसे आप देखिए यहाँ पर जो ये antenna है, इस antenna को घुमाना नहीं है। इस antenna को तभी घुमाना है जब आपको पूरा विश्वास हो कि आंधी तूफान आया हो और आपका antenna हिल गया हो, या फिर बंदर आकर के कूद काद करके इसे हिला दिया हो, तभी आप इस antenna को छेड़छाड़ करें। नहीं तो आप इस antenna को कभी भी सबसे पहले no signal आने पर इसे छेड़छाड़ नहीं करें, क्योंकि ये बिल्कुल सही लगा हुआ है। अगर आप इसे छेड़छाड़ कर देंगे तो आपको परेशानी हो जाएगा। आपको करना क्या है, आपको करना ये है कि जो ये receiver है, इस receiver में जो ऑडियो वीडियो वाला ये तीन कलर का जो केबल लगा हुआ है, इस केबल को आपको चेक कर लेना है कि जो ये केबल यहाँ से टीवी में गया हुआ है उसे चूहा ने तो नहीं काट दिया है, यानी कि ये वायर कटा हुआ नहीं होना चाहिए। अगर ये वायर कटा हुआ नहीं है, वायर बिल्कुल सही है, तब आपको क्या करना है वो मैं आपको बताता हूँ। इसके बाद आपको ये जो receiver है इसे आपको चेक करवाना होगा। अगर आप इसे खुद से चेक कर सकते हैं तो ठीक है। तो चेक करने के लिए आपको इस receiver को उठा करके किसी ऐसे पड़ोसी के यहाँ ले जाना होगा जहाँ पर उनके पास भी DD Free Dish हो, वहाँ पर ले जा कर के आप इस receiver को चेक कर लीजिए। अगर आप पड़ोसी के यहाँ नहीं ले जाना चाहते हैं तो आप किसी मिस्त्री के पास ले जा कर के इस receiver को चेक करवा लीजिए। अगर आपका ये receiver ख़राब रहता है तो आपको receiver बनवाना पड़ेगा। अगर आपका ये receiver बिल्कुल ओके रहेगा तो आपको क्या करना है वो मैं आपको बताता हूँ।
छत पर जो antenna लगा हुआ रहता है, उस antenna का जो LNB होता है उससे एक ब्लैक कलर का वायर आपके receiver में जाता है। तो आप यहाँ पर जो antenna में LNB लगा हुआ है वहाँ पर आपको देखना होगा कि ये वायर वहाँ से छूट तो नहीं गया है। कभी-कभी वायर वहाँ से निकल भी जाता है, यानी कि छूट जाता है, तो उसको आपको देखना होगा। तो अगर वायर निकल गया होगा तो उसे आप अच्छी तरह से फिट कर देंगे इसमें LNB में, तो वो बिल्कुल ओके हो जाएगा। अगर इसके बाद भी आपके टीवी पर no signal ही आ रहा है तो आपको क्या करना है कि ये जो antenna है, antenna में LNB जो लगा हुआ है उसे Check करके देखना होगा कि LNB ख़राब हुआ है या नहीं। वैसे तो LNB बहुत कम ही ख़राब होता है, antenna ही हिल जाता है। तो अब उस antenna को इसके बाद आपको सेट करके देखना है। देखिए, LNB Check करना सभी को नहीं आता है और antenna सेट करना भी सभी को नहीं आता है। इसलिए अगर आप LNB Check करना नहीं जानते हैं, antenna सेट नहीं करना जानते हैं, तो आप किसी मिस्त्री को बुला लीजिएगा, उससे आप ये काम करवा लीजिएगा। बाकी का जो काम मैं पहले बताया हूँ वो सब आप खुद से कर सकते हैं।